हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। स्टूडेंट, आज का ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो क्लास 12 हिंदी के छात्र हैं, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सात महत्वपूर्ण टॉपिक एक ही वीडियो में, जो बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछा जाता है। इन सात टॉपिक को तैयार कर लो, 21 नंबर बिल्कुल पक्का। तो आज की इस वीडियो में जो class 12 हिंदी के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कीजिएगा। देखते हैं, पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक हैं जो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, खासकर class 12 हिंदी वालों के लिए। देखिए, पहला जो हमारा टॉपिक है मुहावरे एवं लोककृतियाँ, यानी लोकोकृतियाँ पहला आपका होगा टॉपिक। दूसरा है संधि विच्छेद, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरा है विभक्ति और वचन। चौथा है आपका शब्द युग्म और पांचवा है शब्द अर्थ, और छह जो है हमारा अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, और जो हमारा लास्ट वाला यानी सातवां टॉपिक है वाक्य संशोधन। तो ये जो सात टॉपिक है ये बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, और हम हर एक टॉपिक का तीन प्रश्न यानी तीन प्रश्न देखेंगे तो टोटली आपका हो जाएगा, यानी तीन प्रश्न देखेंगे और सात टॉपिक है तो टोटली आपका कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, यानी 21 नंबर आपको मिल जाएगा। तो याद रखिएगा बोर्ड एग्जाम में ये हर साल पूछे जाते हैं, तो आप तैयार करके जाना इसको। तो चलिए देखते हैं पहला जो हमारा है मुहावरे और लोकोकृतियाँ। पहला जो हम टॉपिक देखेंगे मुहावरे और लोकोकृतियाँ किस प्रकार से आपका बोर्ड एग्जाम में आता है। तो देखिए किस प्रकार से आएगा। देखिए अब हमारा जो हो गया ये मुहावरे और लोकोकृतियाँ है। अब पहले हम समझते हैं मुहावरे और लोकोकृतियाँ होता क्या है बेसिकली। देखिए पहला जो आपका आ गया मुहावरे और लोकोकृतियाँ में आपका ये होता है कि आपको वाक्य का प्रयोग करना होता है। वहाँ पर आपका इस प्रकार से दे दिया जाएगा, जैसे पहला आपका है आकाश पाताल एक कर देना, यानी आकाश पाताल एक कर देना। अब किस प्रकार से ये आपका प्रश्न पूछा गया है बोर्ड एग्जाम में, तो आकाश पाताल एक कर देना। अब के आगे आपको लिखना है, तो जैसे यहाँ पर क्या कर देना, असीमित प्रयत्न करना, यानी कई बार इसका प्रयास करना। तो यहाँ पर आपको हेडिंग डाल देना है वाक्य प्रयोग, और वाक्य प्रयोग करने के बाद में क्या करना है, देखिए यहाँ पर आप अपने तरफ से भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो उसमें यानी जो ये आपका वाक्य है वाक्य संशोधन जिससे आप करने वाला, इसमें बिल्कुल मिलना चाहिए। जैसे इस वर्ष आई इससे वर्ष आई ए एस परीक्षा की तैयारी के लिए सुरेश ने आकाश पाताल एक कर दिए। अब यहाँ पर बात क्या हो रही है, आकाश पाताल एक कर देना यानी असीमित प्रयत्न करना या उससे ज़्यादा। तो उसी प्रकार से इस वाक्य में आई ए एस परीक्षा तैयारी करने को सुरेश ने आकाश पाताल एक कर दिया। तो ये पहला आपका हो गया, पहला आपका एक नंबर का हो गया। तो ये इस प्रकार से आपको करना है। दूसरा जो है थाली में बैगन होना, यानी थाली का बैगन होना किस प्रकार से, दूसरा भी आपका यही प्रकार से है। उसके बाद में क्या करना, थाली का बैगन होना। अब यहाँ पर लिखना है पक्ष बदलते रहना, यानी थाली का बैगन होना, पक्ष बदलते रहना। अब वाक्य प्रयोग में किस प्रकार से आपको लिखना है, देखिए यहाँ पर आपको सिंपली से डाल देना है वाक्य प्रयोग। आपको इसी प्रकार से थाली का जैसे बैगन होना वाक्य प्रयोग डाल दीजिएगा। उसके बाद में जैसे रंजन की बात पर कोई विश्वास नहीं करता है, वो कभी किस, वो कभी इस ओर हो जाता है और कभी उस ओर हो जाता है, तो थाली का बैगन करना, यानी कहने का मतलब है कि हर बात में नहीं, मेरे मुंह पर उनकी वाली, उन, मेरे मुंह पर उनकी वाली और उनके मुंह पर मेरी वाली, तो ये थाली का बैगन होना यानी पक्ष बदलते रहना, इसका ये वाक्य प्रयोग है। आपको हमने हिंदी में भी बता दिया, तो इस प्रकार से आपको करना है। तो मैं, मैंने बताया था आपको शुरुआती में कि हर एक टॉपिक का तीन प्रश्न देखेंगे, तो इसमें भी आपका तीन प्रश्न है। तीसरा जो है हथियार डाल देना, यानी हथियार डाल देना। अब किस प्रकार से हथियार डाल देना, इसका किस प्रकार से आप वाक्य का यानी मुहावरे करेंगे, तो देखिए इसमें क्या है वाक्य प्रयोग। हथियार डाल देना आपको इस प्रकार से लिखना है, हार मान लेना, यानी हथियार को फेंक देना, हथियार डाल देना, तो ये इसका मतलब है हार मान लेना, यानी गिव अप कर लेना। तो ये आपका हो गया हार मान लेना। उसके बाद में क्या करना है, वाक्य प्रयोग। अब वाक्य प्रयोग किस प्रकार से करेंगे, देखिए कारगिल के युद्ध में पाकिस्तान पाकिस्तानी सेना ने किसके किसके भारत के आगे क्या कर दिया, भारत की सेना के आगे हथियार डाल दिया, यानी फेंक दिया, तो हार मान लेना हो गया। तीसरा भी हमारा ये टॉपिक जो हमारा है ये खत्म हो गया, मुहावरे और लिखी कृतियाँ। अब चलिए देखिए अगला हमारा जो टॉपिक था संधि विच्छेद, बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी टॉपिक है, बोर्ड एग्जाम में हर साल एक नंबर का आता है। जिस प्रकार से आपका हिंदी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सेम इसी प्रकार से संधि विच्छेद भी पूछा जाता है, ये भी आपका एक नंबर का होता है। अब देखिए यहाँ पर बात क्या हो रही है, पहला प्रश्न आपका है पवन का संधि विच्छेद होगा, यानी इनमें से आपको पहचानना है कि पवन का सही संधि विच्छेद क्या होगा। चार विकल्प है आपके पास, इसी प्रकार से बोर्ड एग्जाम में भी आपको विकल्प दिए जाएंगे। तो देखिए जो पवन का संधि विच्छेद होगा ये यदि आपको नहीं पता है तो आप जाकर बुक में देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं तैयारी के लिए ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और भी जो इंपॉर्टेंट है हम उसका भी आपको बता रहे हैं, तो आप सारे वीडियोज को देखिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है। तो देखिए जो पवन का संधि विच्छेद होगा आपका पो प्लस धन, पो धन आन, इनमें से पवन हो का संधि विच्छेद सही हो जाएगा, याद रखिएगा। दूसरा है महेश का संधि विच्छेद होगा, यानी हर एक टॉपिक का तीन प्रश्न है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सभी प्रश्न, इसको आप तैयार कर लीजिए और कॉपी पेन में लिख लीजिए क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए दूसरा जो है महेश, यानी महेश का संधि विच्छेद क्या होगा ये बताना है, तो महेश का संधि विच्छेद होगा, देख सकते हैं इनमें से आपका सही उत्तर हो जाएगा मैं माह प्लस इस, यानी महा प्लस इसका संधि विच्छेद महेश हो जाएगा, याद रखिएगा। ये सभी जो क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आपसे रिक्वेस्ट है इसको आप तैयार कर लीजिए क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपका एक एक नंबर वाले एक भी प्रश्न आपको नहीं छोड़ने, क्योंकि यही सब प्रश्न आपके लास्ट में जो होते हैं काफ़ी अच्छी मार्क्स लाते हैं। तो तीसरा जो प्रश्न है भावुक का संधि विच्छेद होगा, तो भावुक का क्या हो जाएगा, का आपका हो जाएगा भू प्लस उक, खा भाव प्लस अक, गा भो प्लस उक या घा भाव प्लस उक। तो इनमें से भावुक का संधि विच्छेद क्या होगा, सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से का हो जाएगा भो प्लस उक, इसका राइट आंसर हो जाएगा भावुक का संधि विच्छेद, याद रखिएगा। तो ये हमारा तीन टॉपिक, ये दूसरा टॉपिक भी हमारा कंप्लीट होगा जिसमें तीन प्रश्न थे। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, जो हमारा अगला टॉपिक है, सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक को हम देखने वाले हैं, तो वीडियो को इसी बात पर आप लाइक कर दीजिए। देखिए विभक्ति और वचन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोर्ड एग्जाम में, काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये हर साल पूछे जाते हैं और सभी जो मैं टॉपिक बता रहा हूँ ये हर साल बोर्ड एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। पहला जो आपका है आत्मानु, इनमें से आपको विभक्ति को पहचानना होता है कि इनमें से विभक्ति और वचन कौन सा है, यानी विभक्त और वचन कौन सा है, ये आपको पहचानना रहता है। तो प्रश्न आपका सिंपली से ये प्रश्न पूछ लिया गया, जैसे आत्मानो, आत्मानो का आपको विभक्ति पहचानना कौन है, चार विकल्प आपको दे दिए जाएंगे। जिस प्रकार से आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में चार विकल्प दिए जाते हैं हिंदी में, सेम इसी प्रकार से आपको इसमें भी दिए जाते हैं, लेकिन ये भी आपका एक नंबर का होता है। देखिए आत्मानु का संधि विच्छेद यदि आपको पता है तो बताइएगा। देखिए इनमें से आपका आत्मानु का सही संधि विच्छेद हो जाएगा सप्तमी दिग्वचन, यानी सप्तमी दिग्वचन इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। दूसरा जो हमारा टॉपिक है, दूसरा हमारा प्रश्न है विभक्ति और वचन का कि नमानी ना मानी विभक्ति और वचन क्या होगा ये बताना है। चार विकल्प है आपके ऑप्शन में, चार विकल्प में से आप हमें सही का बताइएगा। और भी जो विभक्ति में और वचन में है आप इसको भी तैयार कर लीजिए, हम सभी का इंपॉर्टेंट ला रहे हैं, आप सभी को तैयार कर लीजिए क्योंकि बोर्ड एग्जाम में हर एक जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो मैं टॉपिक बता रहा हूँ सात टॉपिक, इनको आप तैयार करके जाइएगा। और जो भी अदर हिंदी में सब्जेक्ट में आता है, गद्यांश पद्यांश, जीवन परिचय, रचनाएं, जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आता है हम उसको भी तैयार करा रहे हैं। तो दूसरा जो है नमान का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, प्रथमा दिग्वचन, यानी इसमें से आपका गा हो जाएगा, प्रथमा दिग्वचन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा जो हमारा प्रश्न है विभक्ति और वचन का, देखिए तीन तीन प्रश्न हम बताएंगे हर एक टॉपिक का और आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आत्मान का संधि विच्छेद क्या होगा, यानी इसका जो सही संधि विच्छेद होगा ये आपको बताना है। तो देखिए इनमें से का आपका हो जाएगा द्वितीय एक वचन, या खा चतुर्थ दिग्वचन, या गा पश्चिमी बहुवचन, या घा सप्तमी एक वचन। तो आत्मान का सही संधि विच्छेद हो जाएगा सप्तमी एक वचन, इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। तीसरा भी प्रश्न हमारा क्लियर हो गया, यानी कंफर्म हो गया विभक्ति और वचन का। चलिए अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सभी टॉपिक मैं बता रहा हूँ बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब जो हमारा अगला टॉपिक आ गया है वो आ गया है शब्द युग्म। क्या आ गया है शब्द युग्म। इसमें भी हमने तीन प्रश्न आपके लिए लेकर आया जो बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए शब्द युग में क्या है, पहला आपका है उपकार और अपकार, यानी इसमें क्या करना होगा है उपकार और अपकार, यानी इसका अर्थ क्या होगा। जैसे शब्द युग में है उपकार और अपकार, तो दूसरे का कार पर बुरा करना या पुरकार, और जैसे इसमें क्या होता है ना कि उपकार और अपकार का दोनों में अर्थ आपको बताना है। जैसे दूसरे का कार और बुरा, खा है पुकार और ना बोलना, गा है भलाई और बुराई, या घा अच्छा और दुष्ट। तो इनमें से उपकार और अपकार का सही उत्तर हो जाएगा भलाई और बुराई, याद रखिएगा। तो ये शब्द युग्म हो गया, याद रखिएगा। दूसरा जो हमारा है इसमें, तो देखिए अब जो दूसरा हमारा है अंश और अंशु। अंश और अंशु में आपको पहचानना है किस प्रकार से अंश और इसमें शब्द क्या, इसका सही जो उत्तर होगा वो कौन हो जाएगा। का आपका हो जाएगा भाग और सूर्य, खा सूर्य और भाग, या गा भाग और किरण, या घा भाग और वरुण। तो इनमें से भाग और सूर्य इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा, जो कि शब्द युग्म का सबसे इंपॉर्टेंट ये है।
हम हर हर जो टॉपिक मैं बता रहा हूँ, साथ जो इंपॉर्टेंट मैं टॉपिक ले रहा हूँ, उसका हर एक क्वेश्चन मैं चेंज कर रहा हूँ, जो आपके बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, पिछले जो पाँच वर्षों से छः वर्षों से जो पूछे जा रहे हैं उसी को मैं लेकर आ रहा हूँ और आपकी तैयारी की काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अंश और अंशु का भी हमने बता दिया। तीसरा आपका धरा और धारा, धरा और धारा में क्या हो जाएगा, देखिए चार विकल्प है आपके पास और धारा और धारा में इसका सही उत्तर आपको बताना है। का आपका हो जाएगा पृथ्वी और पानी का प्रवाह, खा हो जाएगा पृथ्वी और आकाश, गा आपका आकाश और पाताल, या घा सूर्य और चंद्रमा, या पृथ्वी और पानी। तो इनमें से चारों में से आपका सही उत्तर को आपको चयन करना है। तो इनमें से सही उत्तर आपको पता ही होगा, नहीं पता तो बता दूं, इनमें से का आपका हो जाएगा सही उत्तर, याद रखिएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा का पृथ्वी और पानी का प्रवाह, राइट आंसर हो जाएगा धारा और धारा, धारा और धारा का सही उत्तर हो जाएगा। तो शब्द को भी हमने क्लियर कर लिया, इनको भी हमने पढ़ लिया है किस प्रकार से। ये सभी जो इंपॉर्टेंट है हर टॉपिक सा, जो हर बोर्ड एग्जाम में तीन प्रश्न पूछे जाते हैं हिंदी में, बेसिकली किसी किसी में दो पूछ ले जाते हैं लेकिन तीन पूछा जाता है, तो एक एक नंबर का प्रत्येक प्रश्न होता है। तो इन सभी को आपको तैयार करके जाना है, इस पर कोई गौर नहीं करता, तो इसको आप तैयार कर लीजिए। देखिए शब्द अर्थ है, अब हमारा आ गया शब्द अर्थ करना, यानी एक शब्द का कितने अर्थ निकलते हैं, यानी जो एक शब्द है जैसे घर है, घर घर का किस प्रकार से अर्थ निकलेगा, घर में जैसे निवास स्थान, तो मैं इसको लिख देता हूँ आपको ताकि समझने में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। जैसे घर का है, घर का क्या है, जैसे निवास है, स्थान है। देखिए घर में आपको बता दूँ, निवास आ गया आपका, निवास, स्थान, गृह, उसके बाद में क्या है आपका जन्म स्थान, और देखिए गृह, निवास स्थान, गृह, जन्म स्थान, जन्म स्थान या घराना। तो ये हमारा घर में शब्द का अर्थ है, यानी एक शब्द का कई अर्थ निकलना उसका, तो शब्द का हमारा घर का हो गया। उसी प्रकार से दाम का भी है, दाम का क्या है देखिए ढेर। अब देखिए हमारे दाम का क्या हो गया, जैसे मूल्य, माला, रस्सी और ढेर, तो ये आपका हो गया दाम का। तीसरा इसी प्रकार से आपका आ जाएगा, तीसरा क्या आ जाएगा, तीसरा इसका अर्थ आपका हो जाएगा देखिए ज्योति और शिव, ज्योति और शिव, सेम इसी प्रकार से आपका ये भी आपका हो गया। तो एक शब्द का कई अर्थ निकलना, जैसे घर का हमने बता दिया निवास स्थान, गृह स्थान, जन्म स्थान या घराना। उसी प्रकार से दूसरा है मूल्य, माला, रस्सी, ढेर। तीसरा है प्रकाश, ज्योति, शिव। तो ये आपका एक शब्द का कई अर्थ है। तो तीन हमने हर बताया था आपको, एक टॉपिक में तीन प्रश्न बताऊंगा, तो सात टॉपिक है टोटली आपको ट्वेंटी वन मार्क्स आपको मिलेंगे। अब उसके बाद में अब आता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी ये कई सा, सारे शब्द इसको आपको अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बताना है, यानी जो इनमें से एक ही अर्थ निकलेगा, यानी इससे इतना सारा आपका प्रश्न है टोटली इतना, तो इनमें से बस आपका एक ही जैसे उत्तर आप लिख देंगे इसका सही हो जाएगा इसका उत्तर। तो जैसे जो एक शोक करने का योग्य नहीं है, जैसे पहला जो इसमें अनेक शब्दों में एक पूछा गया है कि जो शोक करने योग्य नहीं है, तो जो शोक करने योग्य नहीं है वो क्या है ये आपको बताना है। तो जो शोक करने योग्य नहीं है मैं बता दूं इनमें से आशोच्य हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? आशोच्य, ये आपको याद रखना है। जो शोक करने योग्य नहीं हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे? आशोच्य। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में हर साल सभी प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरा जो हमारा अनेक शब्दों में एक शब्द है कि बिना पलक झपकाए हुए, तो क्या हो जाएगा? अपलक। याद रखिएगा बिना जो पलक है इसको झपकाए हुए क्या हो जाएगा? अपलक, अपलक। तो ये भी हमारा क्या हो हो गया क्लियर प्रश्न इसका कि बिना पलक झपकाए क्या हो जाएगा? अपलक हो जाएगा। तीसरा है आपका अचानक हो जाना, यानी अचानक हो जाने वाला क्या हो जाएगा? अचानक हो जाने वाला आस्मिक, यानी आश्मिक, याद रखिएगा क्या हो जाएगा? आश्मिक। राइटिंग हमारी अच्छी नहीं तो राइटिंग पर आप मत जाइएगा। आश्मिक यानी अचानक हो जाने वाला आश्मिक हो जाएगा। तो टोटली जो शोक करने योग्य नहीं है, तो तीसरे हमने बता दिया अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तीनों का हमने बता दिया, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब जो हमारा लास्ट टॉपिक बचता है ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, वाक्य संशोधन। बोर्ड एग्जाम में इसी का सबसे ज़्यादा डिमांड रहता है। जो भी मैंने सात टॉपिक बताया हूँ इनको आप तैयार करके जाइएगा, मेरी गारंटी आप ट्वेंटी वन नंबर लेकर आएंगे। बस आप जो भी मैं डायरेक्शन बता रहा हूँ, जिस प्रकार से मैंने बता रहा हूँ उस प्रकार से यदि आप करेंगे तो, तो देखिए वाक्य अब हमारा संशोधन आ जाता है, हमारा आखिरी टॉपिक जो कि इस सातों टॉपिक का और हिंदी का सबसे ज़्यादा है। तो वाक्य संशोधन में क्या हो जाता है, वाक्य का संशोधन करना यानी वाक्य का सही, यानी वाक्य जैसे नाम से ही इसका पता चलता है कि वाक्य का संशोधन करना यानी सही जो गलत वाक्य इसका संशोधन करके सही में लिखना। जैसे सौ रुपया प्राप्त हुआ यानी सौ रुपया प्राप्त हुआ, अब इसका सही में किस प्रकार से आपको लिखना है, देखिए सौ रुपये प्राप्त हुए। अब आपको यहाँ पर आपको शुद्ध करके लिखना है इस भाषा को। देखिए सौ रुपये, इस प्रश्न को याद रखिएगा, सौ रुपये प्राप्त हुए, यहाँ पर देख सकते हैं सौ रुपये प्राप्त हुए, यहाँ पर आपको इस प्रकार से लिख देना है, याद रखिएगा। तो सौ रुपये प्राप्त हुए हो गया। दूसरा है मुझे भारी दुख हुआ, यानी मुझे भारी दुख हुआ। अब किस प्रकार से लिखेंगे, मुझे अत्यधिक दुख हुआ, मुझे भारी दुख नहीं, यहाँ पर भारी की जगह पर अत्यधिक आ जाएगा। तो देखिए मुझे तो मुझे भारी दुख हुआ, मुझे अत्यधिक दुख हुआ। तो यहाँ पर इस प्रकार, इसी प्रकार से आपको करना है। उसके बाद में तीसरा आ जाता है, हम सब छत में खेलेंगे, यानी हम सब जो है छत पर खेलेंगे, छत में खेलेंगे। तो किस प्रकार से है आपका, इस प्रकार से आपको सही करना है इसका, हम सब छत पर खेलेंगे, हम सब छत पर नहीं, हम सब छत पर खेलेंगे। तो यहाँ पर मैं को हम हटा देंगे, देखिए हम सब छत पर खेलेंगे, तो ये भी हमारा क्लियर हो गया। तो देखिए इनमें से देखिए किस प्रकार से हमने इसमें वाक्य का संशोधन किया है। तीन था सौ रुपये प्राप्त हुआ, इसका हमने सही करके सौ रुपये प्राप्त हुए, इस प्रकार से। दूसरा है मुझे भारी दुख हुआ, मुझे अत्यधिक दुख हुआ, इसका सही। उसके बाद में तीसरा आपका हम सब छत में खेलेंगे, तो हम सब छत पर खेलेंगे। इसी प्रकार से आपको वाक्य का संशोधन करना है। तो जो आज का हमारा जो सात इंपॉर्टेंट टॉपिक था, ये बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था। हमने सातों टॉपिक आपको बता दिए किस प्रकार से आपको इसमें आपको बोर्ड एग्जाम में लिखना है। यदि आपका प्रश्न आ गया तो आपको किस प्रकार से सॉल्व करना है ताकि आपको जो है हर एक टॉपिक से जो तीन मार्क्स के प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपको अचीव हो सके। तो आई होप कि ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए और अच्छी सी बोर्ड एग्जाम की तैयारी करते रहिए।